बात हो जनता की या मौसम हो चुनाव का, मुद्दा हो देश का या दुश्मन पर प्रहार का, हर खबर की होगी मुकम्मल पड़ताल, मांगेंगे सबसे जवाब, उठाएँगे हर सवाल, खबर के हर पहलू पर बजेगा नगाड़ा, क्योंकि यह है जनता का Akhada. नमस्कार, मैं हूँ आनंद नरसिम्हन। Akhada में बात आज उस खबर की जिसकी चर्चा देश के हर घर में हो रही है। पूरा देश आज chief of defence staff Bipin Rawat समेत हेलीकॉप्टर हादसे में जान गंवाने वाले शहीदों को अंतिम सलाम कर रहा है। Tamil Nadu में बुधवार को हुए हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद हुए सीडीएस जनरल bipin rawat और उनकी पत्नी Madhulika Rawat जी का आज अंतिम संस्कार किया जाएगा। उनका पार्थिव शरीर दिल्ली में कामराज मार्ग पर मौजूद उनके आवास पर अंतिम दर्शन के लिए रखा गया है। सुबह सुबह गृह मंत्री अमित शाह ने जनरल bipin rawat और उनकी पत्नी को श्रद्धांजलि दी और उनके परिवार के लोगों से मुलाकात की। एनएसए अजीत डोभाल CDS Bipin Rawat को अंतिम विदाई देने के लिए पहुँचे। इसके बाद नेताओं के आने का सिलसिला शुरू हो गया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी सीडीएस जनरल bipin rawat को श्रद्धांजलि देने पहुँचे। अब से कुछ देर पहले दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल और डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने भी श्रद्धांजलि दी। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी सीडीएस जनरल bipin rawat को आखिरी विदाई दी। डेढ़ बजे तक सेना से जुड़े लोग जनरल bipin rawat और उनकी पत्नी Madhulika Rawat जी को श्रद्धांजलि दे सकेंगे। इसके बाद उनके कामराज मार्ग से बराड स्क्वायर, brar square शमशान घाट तक अंतिम यात्रा निकाली जाएगी। दिल्ली पुलिस के दिल्ली पुलिस के मुताबिक कामराज मार्ग से होते हुए तीन मूर्ति, ग्यारह मूर्ति, फिर धौलकुआं होते हुए सीडीएस जनरल bipin rawat की अंतिम यात्रा brar square तक पहुंचेगी, जहाँ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। कुल मिला के 800 सर्विस पर्सनल हैं जो कि इस मिलिट्री फ्यूनरल का भाग में भाग लेंगे और सीडीएस जनरल bipin rawat को 17 गन सैल्यूट, 17 गन सैल्यूट की सलामी भी दी जाएगी, जो कि प्रोटोकॉल के तहत है। और उसके बाद लास्ट पोस्ट और राउज ट्राई सर्विसेज के जो ब्यूगलर्स हैं वो इसको बजाएँगे और उसके बाद उनकी चिता को अग्नि दी जाएगी। कुल मिला के 99 रैंक्स हैं सेना से, नेवी से और एयरफोर्स से, और 33 मेंबर हैं ट्राई सर्विसेज बैंड के जो कि फ्रंट एस्कॉर्ट का हिस्सा होंगे, जबकि 99 सारे रैंक्स में से उन निन्यानवे लोग जो हैं वो ट्राई, और वो भी तीनों सर्विसेज से, यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स से, और ये रियर एस्कॉर्ट की भूमिका निभाएँगे। तो पूरे शान और शिद्दत से उनकी विदाई होगी और सेना के तीनों विंग्स, तीनों भाग इसमें पूरी तरह से हिस्सा लेंगे।
हमारे साथ हमारे साथ जनरल bipin rawat के घर से अमित पांडे जुड़ रहे हैं, सीडीएस रावत के घर से ही चंदन जजवाड़े भी जुड़ रहे हैं और रक्षा विशेषज्ञ लेफ्टिनेंट जनरल संजय कुलकर्णी जी भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। मैं सबसे पहले अमित पांडे के पास जाना चाहूँगा। अमित, एक के बाद एक सभी लोगों, सभी बड़े-बड़े वरिष्ठ नेता और अधिकारी वहां पहुंचे हैं अपनी श्रद्धांजलि देने के लिए, लेकिन साथ ही एक जनसमूह, जनसमुदाय जो है, जिनका जनरल bipin rawat से वैसे तो कोई लेना देना नहीं, लेकिन उनकी आंखों में भी हमने आंसू देखे और ये बात हमने सुलूर में भी देखी, कोयम्बतूर में भी देखी, पूरे रास्ते जहां मद्रास रेजिमेंट सेंटर से जब वो सुलूर एयरपोर्ट एयरबेस की तरफ आ रहा था, लोग वहां खड़े होकर वीरों को सलामी दे रहे थे। इस बात पे आंसू उनके निकल रहे थे कि देश का एक सपूत और उनके साथ काम करने वाले कितने ही सेनानी वो वीरगति को प्राप्त हुए और अकस्मात एक ऐसे एक्सीडेंट में। क्या वही भावना आज हमें वहां भी देखने, दिल्ली में भी देखने को मिल रही है?
जी आनंद, पिछले तीन घंटे से हम यहाँ पर हैं और क्या नेता, क्या आम जनता, क्या सामाजिक संगठन के लोग, क्या डिप्लोमेट्स, हर तरीके के लोग यहाँ पर आए हैं और लोग ये महसूस कर रहे हैं। तस्वीरें इस बात को बयान करती है। आप देखिए पीछे कि लगातार नारे हैं, लोग ये महसूस करते हैं हमारा जनरल, अपना जनरल, जनता का जनरल है जिसको भारत ने खो दिया। और इस तरीके के देखिए नारेबाजी लगातार चल रही है। ये ये नारेबाजी लगातार चल रही है और हम ये देखिए इस तरीके पोस्टर्स हैं।
मातरम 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 मातरम, भारत माता की, भारत माता की।
bipin rawat अमर रहे, bipin rawat अमर रहे, bipin rawat अमर रहे। ये तस्वीरें हैं, ये जनता का जनरल है। कम से कम इन तस्वीरों से हम यही महसूस कर पा रहे हैं। पिछले तीन घंटे के दौरान हर तरीके के लोग आनंद यहाँ पर आ रहे हैं, अपनी श्रद्धांजलि तो अर्पित करी है, अपना जुड़ाव महसूस कर रहे हैं। युवा आ रहे हैं आनंद, और युवा कह रहे हैं कि हम श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं, फिर हम सेना में जाने की तैयारी करेंगे। इस तस्वीर पर उनका जब फूल पुष्प अर्पित करेंगे तो उनको प्रेरणा मिलेगी सेना में आने की, देश की सेवा करने की। इस तरीके की उनकी शख्सियत थी। रशियन फेडरेशन, रशियन फेडरेशन के डिफेंस अटैची कहते थे, he was a very good friend of ours and Russia and India cooperated. Malaysia के डिफेंस अटैची हमसे, उन्होंने हमसे बात की, उन्होंने कहा कि India and Malaysia cooperated very much under the Under the military leadership of Bipin Rawat. तो ये ऐसी उनकी शख्सियत थी, चाहे आम जनता हो चाहे कोई भी हो, हर कोई उनसे जुड़ा रहता था। जी
बिल्कुल अमित, और चंदन जजवाड़े भी हमारे साथ हैं। चंदन, आपने भी लोगों से बात की, बहुत सारे जो पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में अगर बात कहें तो चाहे कोई भी पार्टी हो, हर कोई, चाहे उनकी पहले कोई भी बातें उन्होंने जनरल bipin rawat के कहने पर, उनके कृत्य पर और जो उनके विचार थे उस पर भले ही विरोध जताया हो, लेकिन इस पर कोई संदेह नहीं कि देश के सपूत थे, परम देशभक्त थे जनरल bipin rawat, और देश उनके लिए सर्वोपरि था। और इसी भावना की वजह से और इस एटीट्यूड की वजह से जो हम देख रहे हैं सपोर्ट, सेंटिमेंट, वो झलक रहा है।
बिल्कुल देखिए, बिल्कुल देखिए वही बात है कि जनरल bipin rawat जो थे वो देश के सपूत थे और जो योगदान सेना में उन्होंने दिया वो कभी कोई भूल नहीं सकता। जिस तरह से हमने नम आंखें देखी, चाहे पॉलिटिशियन हो, ब्यूरोक्रेट्स हो, चाहे आर्मी, एयरफोर्स या नेवी के लोग हों, हर किसी की आंखें नम थी, जो ये बता रहा था कि जनरल bipin rawat की जिंदगी सफल रही है, देश के लिए बड़ा योगदान दिया है। और यहाँ मैं दिखाना चाहूंगा कि ये जो अंतिम यात्रा निकाली जाएगी उसकी तैयारी अब शुरू हो गई। यहाँ पर जो है मिलिट्री पुलिस है, उसके पीछे दो मोटरसाइकिल आप देख रहे हैं और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये एयरफोर्स के गार्ड्स ऑफ ऑनर देने वाली टीम है, इसके आगे नेवी और आर्मी की टीम है। तो कुल मिलाकर बात करें, अब यहाँ से शव यात्रा जो प्लान किया गया था कि दो बजे निकलेगी, तो लोगों को यहाँ से अब धीरे धीरे बाहर किया जा रहा है। जो आम लोग आए थे उन्हें एक तरफ सड़क के किया गया है ताकि ये पूरी सड़क खाली रहे। दिल्ली पुलिस ने पूरा एक ट्रैफिक प्लान बनाया है क्योंकि काफी सारे लोग जो इस शव यात्रा में शामिल होंगे ये माना जा रहा है। कुल मिलाकर देखें तो ये तैयारी अब हो चुकी है। निर्मला सीतारमन जो कि वित्त मंत्री है वो अभी घर के अंदर गई है। इससे पहले जनरल वी के सिंह अभी यहाँ से होकर के निकले हैं। तो तमाम लोग श्रद्धांजलि देने के लिए आ रहे हैं और ये तांता लगातार लगा हुआ है। लेकिन अब आम लोगों के दर्शन जो है वो बंद कर दिए गए हैं क्योंकि अब यात्रा यहाँ से निकलनी है जो brar square तक जाएगी और वहां भी बहुत सारे लोग इकट्ठा होंगे जो कि अंतिम दर्शन के लिए पहुंचेंगे।
बिल्कुल, और ये तैयारी शुरू हो चुकी है। डेढ़ बजे उनके घर से उनकी अंतिम यात्रा की शुरुआत होगी। कामराज एरिया में, मार्ग में जो इनका घर है वहाँ से डेढ़ बजे शुरू होगी और इसकी एक पूरी प्रक्रिया है और फुल प्रोटोकॉल के साथ और पूरी शान और शिद्दत के साथ इनको इनको विदा किया जाएगा जनरल bipin rawat और मधुलिका जी को। बारह ऑफिसर्स हैं आर्मी, नेवी और एयरफोर्स से, जिनके रैंक ब्रिगेडियर और उसके इक्विवेलेंट, उसकी बराबरी के होंगे, जो विजिल ड्यूटी पे होंगे। छह ऑफिसर हैं, छह ऑफिसर हैं, दो each, two each from the army, navy and air force, जिनके रैंक है लेफ्टिनेंट जनरल की बराबरी के, और वो होंगे the Paul bearers, यानी कि राष्ट्रीय झंडा, राष्ट्रीय ध्वज लेकर वो उनके साथ चलेंगे। फिर उसके बाद जितने भी विजिटिंग जो लोग आ रहे हैं वो वहां पर रीथ ले कर रहे हैं, अपनी श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं, भेंट कर रहे हैं। फिर एक सेरेमोनियल बैटरी है of the Double two double three, so twenty two thirty three field regiment है जो कि गन कैरेज प्रोवाइड करेंगे, और उसके साथ निन्यानवे सभी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, निन्यानवे लोग होंगे सारे रैंक से और 33 मेंबर होंगे ट्राई सर्विस बैंड के जो कि फ्रंट एस्कॉर्ट होंगे, और वैसे ही निन्यानवे लोग और होंगे, निन्यानवे सेनाने से, से तीनों सेनाओं से सोल्जर्स होंगे जो कि रियर एस्कॉर्ट की भूमिका निभाएंगे। कुल मिला के 800 सर्विस पर्सनल हैं जो कि अटेंडेंस में होंगे इस मिलिट्री फ्यूनरल के of CDS general Bipin Rawat. Lieutenant general Sanjay Kulkarni हमारे साथ हैं, कर्नल शैलेंद्र सिंह भी हमारे साथ हैं और कॉमोडोर जीजे सिंह भी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हैं। लेफ्टिनेंट जनरल संजय कुलकर्णी, सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे भारत में तो मातम पसरा है और सबकी भावनाएं, सबकी आंखें थोड़ी नम हैं, सब कोई जनरल रावत के इतने शीघ्र जाने से थोड़ी थे दुखी हैं, लेकिन दुनिया भर से उनके लिए जो जो कंडोलेंसेज आए हैं, जो सपोर्ट आया है, आज भी वहां पर इजराइल से, मालदीव से, श्रीलंका से, यहां तक कि पाकिस्तान से भी अटैचेज जो हैं वहां पहुंचे हैं श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए। ये दर्शाता है कि सही मायने में जनरल थे bipin rawat जी।
आनंद, इस शोक में इतना सम्मान इस बात को दर्शाता है कि जनरल रावत का क्या एक छवि थी, एक कैसे लीडर थे, उन, उन जो कहा वो करके दिखलाया, जिस प्रकार से उनकी जो पर्सनालिटी है वो रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट करती है और सरकार को उनके ऊपर विश्वास था, देश को उनके ऊपर विश्वास था। ये आज जिस चुनौतियों का मुकाबला ये देश कर रहा है और जिस सक्षम तौर पर मुकाबला कर रहा है, इसकी सारी भूमिका जो है सीडीएस अपॉइंटमेंट होने के बाद जिस प्रकार से देश में एक दूसरा ही चेहरा देखने को मिला और जो कहते हैं सॉफ्ट पावर ने वो हार्ड किल वाला जो देखने को मिला पूरे देश को, वो जो है वो सम्मान वही एक आम आदमी जो कभी मिला नहीं, जो सिर्फ टेलीविजन पे या अखबारों में पढ़ता होगा, देखता होगा, लेकिन आज सबकी आंखें नम है, सबको लगता है कि उनका सपूत उन्होंने खो दिया है। एक ऐसा इंसान, एक ऐसा व्यक्ति, और आप मेरी माने, मैं तो उनके साथ रहा हूं, मैंने उनके साथ काम किया है, वाकई what a graceful lady and a fantastic couple, unbelievable, impeccable, I'm telling you, dead honest man of integrity and character, that is what I can describe him. इसीलिए आज आप देख रहे हैं कि सारे के सारे किसी भी, चाहे उनके साथ उनकी अनबन हो या उनके विचारों से उनके विचार ना मिलते हो, बात जरूर थी सबके दिमाग में और सबके दिल में कि ये है, ये जो व्यक्ति है उसके दिल में सिर्फ देश, देश और देश के लिए प्रेम है। और वही कारण है कि चाहे वो कन्नूर में हो, चाहे कोई कोयम्बटूर में हो, Tamil Nadu में हो, या आज अपने को दिल्ली में देखने को मिल रहा है, क्योंकि this is from the heart, this is outpouring of emotion, love and respect for that number one CDS. तो पहले आदमी, highly decorated, very capable, very professional, son of the deputy chief of the army staff. इनके पिताजी भी लेफ्टिनेंट जनरल थे और मैं उनके साथ, मैं कैप्टन था सियाचिन ग्लेशियर में। 1983 में मेरी मुलाकात ग्लेशियर के ऊपर हुई बिलाफोंडला में, इनके साथ, तो इनके पिताजी के साथ। ऐसे व्यक्तित्व उनको कभी नहीं, एक बहुत होनहार पुत्र मैं कहूंगा। मैंने उनके पिताजी को आखिरी दिनों में देखा है कि वो सफरिंग फ्रॉम डिमेंशिया, उनको कुछ नहीं मालूम था क्या हो रहा है। इन्होंने उसकी ऐसी देखभाल की, वही नहीं इवन उनकी पत्नी ने बहुत बढ़िया देखभाल, उनका परिवार, दो लड़कियां जो उनकी हैं जो नोएडा में रहती थी आज तक, अभी उनके पिताजी के साथ रहती हैं। तो मैं कहूंगा बहुत अच्छा। यही है उनका जो व्यक्तित्व है, उनका जो चाल चलन है, उनका जो कहना है, उनकी जो ईमानदारी है, उनकी जो वफादारी है देश के लिए, जो देश निष्ठा का उनके रग रग में भरा है, चाहे वो गांव में हो चाहे शहरों में हो, ये दर्शाता है। और यही कारण है कि आप खुद देख रहे हैं कि किस प्रकार से सारी जनता, सारे लोग, उनको लग रहा है कि उन्होंने अपना एक सपूत खो दिया, उन्होंने अपना एक जनरल जो काबिलियत थी जिसमें, उसमें और बहुत काम करने के लिए एक दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई, उसका शोक, लेकिन उस शोक में सम्मान और उस तरीके से श्रद्धांजलि देकर आना मुझे वाकई बहुत अच्छा भी लग रहा है, बहुत बुरा भी लग रहा है कि मेरा दोस्त चला गया, एक सीडीएस चले गए, लेकिन सम्मान को देख लग रहा है कि पूरा देश एकजुट है, पूरा देश में जो जज्बा है, पूरे देश में जो काबिलियत है और रिस्पेक्ट फॉर काबिलियत, रिस्पेक्ट फॉर कॉम्पिटेंसी।
जी।
ये कोई लीडर नहीं है, पॉलिटिकल लीडर नहीं है, ये कोई ऐसा, ये एक, एक लीडर है और उसके लिए इस तरीके से लोगों ने सम्मान देना वाकई बहुत ही मुझे लगता है श्रद्धांजलि देना, it's a fantastic.
हम्म। ji.
I feel really overwhelmed and I feel great that I was his friend.
जी, कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, आप तुम्हारे हवाले वतन साथियों। ये जज्बा कहीं ना कहीं छलकता है और इसीलिए इतना सम्मान एक सोल्जर के लिए, एक सैनिक के लिए। इससे बड़ी बात, इससे बड़ा तोहफा कोई नहीं हो सकता कि पूरा देश याद करे और उन्हें सम्मानपूर्वक विदाई दे। और उनके जाने से जितना देश को दुख हुआ है, कष्ट हुआ है, यही दर्शाता है कि उनकी भूमिका कितनी अहम थी, एक फौजी से लेकर आर्मी चीफ तक और उसके बाद चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस, ट्राई सर्विसेज चीफ। पिछले चार पांच साल में खासकर उनके कार्यकाल में जितने रिफॉर्म्स को पुश किया गया है डिफेंस के अंदर, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और कई लोग कहते हैं these are very big boots to feel, fill, उनकी जगह लेना आसान नहीं होगा।
क्योंकि सीडीएस का टर्म औपचारिक तौर पर अगर बताया जाए तो उसकी उनकी कोई फिक्स्ड टर्म नहीं होती, लेकिन हाँ पैंसठ वर्ष की आयु तक एक व्यक्ति चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ रह सकता है। तिरसठ वर्ष के थे जनरल bipin rawat और कम से कम अगले एक दो, दो साल तो कम से कम उनका टेन्योर था। तो उनका next in line of succession कौन होगा, बहुत बड़ी बात है, और कौन उस भूमिका को निभा पाएगा, वो, वो विजन किसके पास होगा, ये सवाल बहुत लोगों को अब परेशान करेगा, खासकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिन्होंने खास जनरल bipin rawat को इस रोल के लिए चुना, जो पहले देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स की बात कर रहे थे, वो वो थिएटर कमांड्स की ओर काम कर रहे थे। भले ही उन्हें रेजिस्टेंस मिल रहा था, पर वो जानते थे कि आगे की लड़ाई के लिए और फ्यूचर वॉर्स के लिए हमारी तैयारी ऐसी होनी चाहिए कि हम सब साथ मिलकर, सारे सर्विसेज साथ मिलकर एक भूमिका निभाएं, और उसके लिए हर डिपार्टमेंट, हर यानी कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, चाहे जो भी लेवल पे हो, टेक्नोलॉजिकली और इक्विपमेंट की तरह उसको पूरी तरह स्ट्रांग करना, महफूज करना और पूरी तरह से सुदृढ़ करना, ये उनकी भूमिका थी, ये उनका काम था और वो उस पर लगे हुए थे। एयरफोर्स के कई सारे स्क्वाड्रन्स खाली थे, लेकिन उनको विमानों को लेकर आना और फौरी तौर पर इस पर इस पर काम करना, इस सब में उनकी बहुत अहम भूमिका थी। जनरल एम एम नरवणे अभी तीनों सर्विस चीफ में से सबसे सीनियर हैं और उनका टर्म जो है अप्रैल 2022 में खत्म होगा। कौन आगे बढ़कर सीडीएस बनेगा, बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि इनके विजन को ट्रांसलेट करना और उसको आगे लेकर जाना, ये हम सब की एज अ कंट्री बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। कर्नल संजय कुल, लेफ्टिनेंट जनरल संजय कुलकर्णी, आप हमारे साथ बने रहिए। कर्नल शैलेंद्र सिंह भी हमारे साथ हैं। कर्नल सिंह, Madhulika Rawat जी भी, वो भी ऑफिशियल रोल में गई थी वहां पर as president of the arm forces wives welfare association, वो भी का पूरी तरह से कमिटेड थी उनके लिए जिनकी बात कोई नहीं करता। उनके साथ जितने लोग गए, जैसे ब्रिगेडियर लिडर, कर्नल अरजिंदर सिंह और, और बाकी जो उनके पीएसओ थे, ये सब हैंड पिक्ड थे। खुद ग्रुप कैप्टन वरुण सिंह शौर्य चक्र अवार्डी हैं, तो उनके साथ जो इस, उस फ्लाइट में थे, एक से बढ़कर एक, उनके भी अचीवमेंट्स कम नहीं।
आई एम वेरी हैप्पी कि आपने ये एक सवाल उठाया है और मेरी सोच है कि अगर वो लेडी अपने ऑफिशियल रोल में उस एयरक्राफ्ट में ट्रेवल कर रही थी, कोई प्लेजर रोल में नहीं कर रही थी, हम क्यों नहीं एक ट्रेडिशन स्टार्ट कर सकते कि उस लेडी को भी वो नेशनल सम्मान दिया जाए, वो तिरंगा दिया जाए, because she has also died in line of duty. वो ऑन ड्यूटी थी तभी तो वो उस एयरक्राफ्ट में थी। मेरे ख्याल सबसे ज्यादा अगर इस पूरे में कोई इग्नोर होता है, हर किसी को सम्मान मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं, ऑफिशियल सम्मान मिलेगा, हर जवान को ऑफिशियल सम्मान मिलेगा। जनरल bipin rawat को मिल रहा है, why not, why not Mrs Rawat?
आई थिंक हमारे देश को इसके ऊपर जरूर डिबेट करनी चाहिए, डिस्कशन करना चाहिए, सोच रखनी चाहिए कि आगे कभी समय आने पर उस लेडी को भी उतना ही सम्मान मिलना चाहिए, सिर्फ इसलिए नहीं कि वो bipin rawat जी की वाइफ है, उसको आपने एक अपॉइंटमेंट दी है।
हम्म। हम्म।
She was also the president of the defence AWA committee.
जी।
तो, तो आपने बिल्कुल अच्छा पॉइंट दिया है कि यस, uh, सम्मान उन्हें भी मिलना चाहिए, इंसिडेंटल सम्मान की बात नहीं कर रहा, एक ऑफिशियल फॉर्मल सम्मान की वो भी उतने ही हकदार हैं, क्योंकि वो भी अपने शादीशुदा जिंदगी की ज्यादातर समय उन्होंने आवा से रिलेटेड, लोगों के वेलफेयर से रिलेटेड काम किया है।
हम्म। जी,
शी डिजर्व्स इट।
बिल्कुल, और मैं पूरी तरह से आपसे सहमत हूं। पर दूसरी बात यह है कि अकस्मात ऐसे जनरल bipin rawat का चले जाना, इसको, इसकी भरपाई करना भी आसान नहीं होगा कर्नल शैलेंद्र सिंह, क्योंकि आर्मी में आ, आ, क्योंकि जो फोर्सेस में जिस, जिस रिफॉर्म की बात हो रही थी, जिस पुश की बात हो रही थी, वो करबद्ध थे इस बात पे पूरी तरह से कि मेरे टर्म खत्म होने से पहले मैं आईबीजी चाहता हूं, मैं थिएटराइजेशन ऑफ आवर कमांड्स इसको मैं आ, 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 होते हुए देखना चाहता हूं।
तो बहुत आ, मैं आपको यही कहूंगा, then I think general bipin rawat का आपने काम करने का ढंग देखा नहीं।
हम्म।
उन्होंने अगर कोई चीज स्टार्ट करी है तो उन्होंने उसको एंड तक के लिए प्लान कर दिया होगा, और इससे रिलेटेड जितने रोड ब्लॉक्स होंगे वो पिछले दो साल में उन्होंने स्मूदन आउट कर दिए होंगे।
हम्म।
वो एक ऐसा प्रेसिडेंस छोड़कर जा गए हैं जहां सिर्फ काम होगा, आप गलतियां या काम ना करने के रीजंस की बात नहीं कर पाएंगे। आप सिर्फ ये रीजन बताइए कि आपने ये काम कैसे करना है।
हम्म।
That is what is general bipin rawat.
हम्म।
Bipin Rawat sir के सामने खड़े होकर आप अगर सच और देश के हित की बात कर रहे हैं, take it as done.
हम्म। Hmm.
I am very sure उनका जो सबॉर्डिनेट स्टाफ है, उनके जो तीनों चीफ्स हैं, वो इस बात को अच्छे से समझते हैं।
हम्म। हम्म।
कहीं किसी के दिमाग में डाउट ही नहीं है कि आईबीजी आएगा या नहीं आएगा, बैटल ग्रुप्स बनेंगे ही बनेंगे।
जी।
थिएटर कमांड ना आने की अब कोई सपना ही नहीं सोच सकता।
जी। हम्म।
अब तो उल्टा जिम्मेदारी और बढ़ गई है आप सबकी कि अगर आपकी सोच नहीं मिलती है उस ग्रेट आदमी की तरफ, आप में कहीं कमी है।
जी।
The challenge, challenge and the bar is much higher now.
जी,
हर आदमी को, हर आदमी को चौबीस में से छब्बीस घंटे निकालने पड़ेंगे काम करने के लिए, क्योंकि वो आदमी आपके पास एक ऐसा प्रेसिडेंस छोड़कर जा रहा है कि सिर्फ काम होने के तरीके की डिसीजन करिए, ना होने की डिस्कशंस करने का कोई फायदा नहीं।
बहुत सही कहा आपने। और आर्मी की तरफ से एक छोटी सी अपील आई है और ख़ास अपील है कि लोगों से, जनता से एक उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि जब जब इनका काफिला निकलेगा वहां से डेढ़ बजे कामराज मार्ग से और brar square की ओर, तो रास्ता ना रोके और उनको जाने की आज्ञा दे, उनको जाने के लिए रास्ता बनाएं। उन्होंने कहा है कि इस गन कैरेज को आ, जाने का रास्ता दीजिएगा, पीर भीड़ मत कीजिए सड़कों में, वहां पर गाड़ियों को रोककर इनको इनको इनके मार्ग को आ, रोकने से अच्छा उसे प्रशस्त कीजिए। ये उनकी तरफ से एक विनम्र आग्रह आया है कि डेढ़ बजे जब ये निकलेगी उनकी अंतिम यात्रा वहां से कामराज मार्ग से brar square तक, तो जनता से रिक्वेस्ट की गई है आर्मी की तरफ से और सेना की तरफ से ये रिक्वेस्ट आया है कि आप जनता जन जो सामान्य है वो इन्हें गन कैरेज को आगे बढ़ने का रास्ता दें, रास्ता रोके नहीं। Akhada में लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद बात करेंगे रक्षा विशेषज्ञ कमोडोर जीजे सिंह से।